मुझे पता है तुम रात में क्या करती हो? क्या करती हो मैं रात को? दीदी और जीजा जी के कमरे से आवाजे आती हैं और उस आवाज को सुन कर तुम अपने आपको सटिस्फाई करने की कोशिश करती हो कल रात को मैंने आपकी और विपलब की बाते सुन दी थी दोस्तो जब से बैप स्रीज का ट्रेंट चला है लोग मोबिश को भूलते जा रहे हैं इन बैप स्रीज में हमें ओ सब देखने को मिलता है जो मोबिश में नहीं होता इन बैप स्रीज में गाली गलाउच और 18 प्लस सीन तो दिल खोल कर परोसा जाता है आज हम आपको ऐसी बीजी आप तो नीचे से उपर तक ऐसे ही इतनी गोरी है अरे भले ही हमारा पूरा देहिया गोरा है लेकिन असली चीज काला है नमबर वन मडर इन अगोंडा बैप स्रीज बेस्ट है क्राइम मिश्टरी एंड थीलर एक्टिविटी के उपर बैप स्रीज की स्टोरी की अग स्टेच वान मीनी टीवी पर तुम यह घर विश्वास को दे रही हो हां और वाट बाट मी विश्वास को है मैडम का फ्रेंड है नमबर टू इलाइट सीजन फाइब दोस्तों इस बैप स्रीज का इंतिजार तो सभी पे सबरी से करते हैं बैप स्रीज इस पेसली उन्हें ब चैने जादा फष्वास पत्रामा देखना बहुत ज्यत्व पसंड़ एयंट सिरिज में आप देख पाएंगे कुछ टिनेजर के प्राबलम को और 10 इन अबसित्य करते हैं यहीं क्यों को बैप स्रीज देखना बहुत ज्यादा पसंद करते हैं इस बार भी अभे बहुत सारे केस को सॉल करने वाली हैं और एक केस कितनी ज्यादा इंट्रेस्टिंग बनाई जाती है ये तो इस बैप स्रीज को देखने के बाद ही पता चलने वाली है डैंप सरीज रिलीस की गई है जी फाइपर